तो यहाँ पर सैमसंग का जो गलेक्सी A50 है, इसके अंदर सैमसंग ने एक नया FOTA अपडेट रिलीज़ करा है। ऑल्दो मैंने अभी तक इस अपडेट को चेक भी नहीं करा है। फ़र्स्ट टाइम है कि मैं यहाँ पर इस अपडेट को चेक कर रहा हूँ अपने स्मार्टफोन के अंदर। यार पहले तो इसका डार्क मोड हटा दूँ, बिकॉज डार्क मोड के बगैर ना विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बेकार हो जाती है, स्पेशली मोबाइल फ़ोन से। DSLR से तो बढ़िया आती है, बट मोबाइल फ़ोन से इतनी अच्छी जो है विजिबिलिटी नहीं मिल पाती है अनफॉर्चुनेटली। तो यहाँ पर जो लास्ट अपडेट है वो 4 जनवरी को चेक हुआ है 2022, एंड कल के दिन यहाँ पर जो अपडेट है वो रिलीज़ किया गया है। मैं बाहर था तो मुझे पता नहीं चल पाया। चार जनवरी, चार फरवरी, हम्म, हम्म, बहुत था। ओके, अपडेट अब चेक हो रहा है कि अपडेट आया भी है या नहीं आया है। बस मेरे पास इंस्टा पर काफ़ी सारे मैसेजेस आए थे और ए फिफ्टी ए फिफ्टी लिखा था, तो मैं समझ गया भाई ए फिफ्टी के अंदर अपडेट आया। ओके, ये रहा। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक सौ छियालीस एम बी के आसपास का अपडेट फाइल हमें देखने को मिल जाती है। एंड जनवरी 2022 का सिक्योरिटी पे लेवल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जिस सुपीरियर अपडेट की मैं बात कर रहा था, हो सकता है वो इम्प्रूवमेंट्स और जो जो भी चीज़ें हैं वो इसके अंदर हमें देखने को मिल जाए, बट देखते हैं अपडेट को इंस्टॉल करके क्या है काम है। जो सुपीरियर इंप्रूवमेंट्स हैं, जो परफॉर्मेंस वगैरह है, एंड जो स्पेशली बैटरी लाइफ को इम्प्रूवमेंट का जो अपडेट है वो हमें इस अपडेट के अंदर देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ इंस्पायर्ड करी है सैमसंग ने एप्पल से। एप्पल क्या करता है, कुछ टाइम बाद अपने स्मार्टफोन्स की जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी सी एडजस्ट करता है, जिसके बाद में आपको जो बैटरी लाइफ है, यूज़र एक्सपीरियंस है, वो बहुत ज़्यादा बेटर मिल जाएगा। यानी कि यूज़र इंटरफेस स्मूथ होगा काफ़ी ज़्यादा, उसको बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज़ करता है। लाइक आईफोन सिक्स उठा करके देख लो, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग चलता है। आईफोन फाइव एस देख लो भाई, वो मैं कहता हूँ आज भी सैमसंग के ए फिफ्टी से ज़्यादा अच्छा स्मूथ एक्सपीरियंस प्रोवाइड करा देगा। अभी उनकी ऑप्टिमाइजेशन है, तो देखते हैं वही सुपीरियर अपडेट होता है या क्या होता है, वो तो अपडेट इंस्टॉल करने के बाद में पता चलेगा। जब मैं अपडेट को इंस्टॉल कर लूँगा आपको डेफिनेटली आप वीडियो मिल जाएगी। नेक्स्ट वीडियो शायद आपको वही मिलेगी। तो मिलते हैं आपसे इंस्टॉलेशन वाली वीडियो में। ऑलमोस्ट डाउनलोड भी हो चुका है, तो जल्दी से मैं इसको शूट करूँगा and see you in my next video. Signing out.